Subscribe to our channel and press the bell icon. प्रिय विद्यार्थी मित्रों, आज हम Hindi Lokwani इसके दूसरे पार्ट khoyahuaaadmi इसका आज हम वाचन करेंगे और इसे समझने की कोशिश करेंगे। इसे लिखा है सुशांत सुप्रिय ने। कई वर्षों की बात है, एक पुराना गांव था। एक आदमी न जाने कहाँ से भटकता हुआ दूर दराज के उस गांव में आ पहुंचा था। ये किस्सा सुना रहे हैं सुप्रिय सुशांत सुप्रिय। गांव के कुत्ते ने जब चीथड़ों में लिप, लिपटे उस अजीब आदमी को देखा तो उन्हें वो कोई पागल लगा। यानी उस यहाँ पर लेखक कहते हैं कि जब गांव के कुत्ते उस चीथड़ों में लिपटे हुए आदमी को देखता है तो उसे शायद वो पागल लग रहा था। वे उस पर बेतहाशा भौंकने लगा भौंकने लगे। यानी बेतहाशा बड़ी तेज़ी से और अचानक बहुत ज़्यादा भौंकने लगे। गांव के बच्चे खेल रहे थे। कुत्ते की देखा देखी गांव के बच्चे भी पूरी दोपहर उसे छेड़ते और तंग करते रहे। यानी गांव के बच्चे उस अजीब आदमी को छेड़ रहे थे, उसे तंग कर रहे थे। आश्चर्य की बात है ये थी कि वो आदमी उन बच्चों को कुछ बोल नहीं रहा था। आश्चर्य यानी बहुत ही ताज्जुब की बात थी कि वो आदमी उन बच्चों को कुछ नहीं कह रहा था। संयोग से किसी भले आदमी ने गांव के बच्चों को उस उस पर पत्थर फेंकते हुए देख लिया। संयोग यानी कि एक योग बनाया था, अचानक वहाँ पर वो पहुँच गया था और उसने देखा कि बच्चे उस आदमी पर पत्थर फेंक रहे हैं और वो उसने उसे देख लिया। जब वो भला आदमी उस आदमी के करीब गया तो उसके चेहरे पर मौजूद खोएपन के भाव के बावजूद उसे उसमें गरिमा के चिन्ह दिखाए दिखे। यानी कि जब वो आदमी भला आदमी उस खोए हुए आदमी के पास गया तो उसके खोएपन को देखते हुए उसके चेहरे पर गौरव यानी कि बहुत उसकी शानदार शानदार उसकी शख्सियत होने के उसके चिन्ह दिख रहे थे, आसार दिख रहे थे। यह आदमी पागल नहीं हो सकता, उसने सोचा। यानी उस भले आदमी ने सोचा कि यह आदमी पागल नहीं हो सकता। गांव के उस आगंतुक भले व्यक्ति ने उस आदमी को से उसका नाम पता पूछा, पर वह कोई उत्तर नहीं दे सका। यानी गांव का जो वो भला व्यक्ति था, भला आदमी था, उसने उस खोए हुए आदमी का नाम पता पूछा, लेकिन वो कुछ बोल नहीं सका। वो केवल इतना बोल पाया, शायद मैं खो गया हूँ। यानी उसने कहा कि मैं खो गया हूँ। ये सुनते ही गांव के उस भले व्यक्ति ने निश्चय किया कि वे सब उसे khoyahuaaadmi कहकर बुलाएंगे।
यानी जैसे ही उसे समझ में आया कि वो आदमी कहता है कि मैं खोया, खो गया हूँ तो सुनते ही उसने निश्चय कर लिया, यानी उसने उस व्यक्ति ने तय कर लिया कि उसे khoyahuaaadmi कहकर बुलाएंगे। khoyahuaaadmi इतना खोया था, इतना खोया था कि उसकी पूरी स्मृति का लोप हो चुका था। यानी khoyahuaaadmi इतना ज़्यादा खो चुका था कि उसे उसकी स्मृति यानी कि उसकी याददाश्त जो थी वो पूरी जा चुकी थी, लोप हो चुकी थी यानी कि जा चुकी थी। उसने जहन से उसके नाम और पता पूरी तरह खो चुके थे, यानी उसे खुद का नाम पता भी याद नहीं था। न उसे अपनी जाति पता थी, न अपना धर्म, न उसे अपनी जाति धर्म यानी मज़हब कुछ भी पता नहीं था। लेकिन अपने खोएपन में भी उसमें परिचित जैसा कुछ था, यानी उसे खोएपन में भी उसे ऐसा लग रहा था कि कुछ उसमें परिचित है जो उसे अपना सा बना रहा था, यानी उसमें अपनायत का एहसास दे रहा था। लिहाजा जब उसे गांव के अन्य लोगों के पास ले जाया गया तो उसे देखते ही सब एक स्वर में बोल उठे, अरे ये khoyahuaaadmi तो बेहद अपना सा लग रहा है। यानी कि वहाँ पर मौजूद लोगों ने भी उसे खोए हुए आदमी को देखकर ये समझ लिया कि शायद ये हमारे जैसा है या अपना सा है। उन्होंने उसे अपने ही गांव में रख रख लेने का फ़ैसला किया। यानी उस गांव के लोगों ने उसे, उस खोए हुए आदमी को अपने गांव में रखने का फ़ैसला कर लिया। वो आदमी भी उस गांव में रहने के लिए तैयार हो गया। यानी वो जो खोया हुआ आदमी था वो उस गांव में रहने के लिए तैयार हो गया। खोए हुए आदमी की आवाज़ बहुत मधुर थी। यानी वो जो खोया हुआ आदमी जब बात करता था वो बहुत ही मधुर यानी मीठी आवाज़ में बात करता था। कभी-कभी वो अपनी सुरीली आवाज़ में कोई पुराना गीत गाता था, यानी वो गीत भी गाता था। उस गांव की गाय भैंसें उसके गीत की स्वर लहरियों के से मंत्रमुग्ध होकर ज़्यादा दूध देने लगती। अब यहाँ पर एक और बात आ गई है कि जब वो गाता था तो उस गांव की गाय और भैंसें ज़्यादा दूध देती थी। गांव के बच्चे उसके गीत सुनकर उसकी ओर खींचे चले आते और गांव के बच्चे उसकी आवाज़ सुनकर, उसके गीत सुनकर उसकी तरफ खींचे चले आते। गांव के बड़े बुज़ुर्गों को भी उसके गीत उनकी युवावस्था के सुंदर अतीत की याद दिलाते और गांव के जो बड़े बुज़ुर्ग थे उन्हें भी याद आता कि वो जवानी में कितने सुंदर थे। गांव के लोगों ने पाया कि जब से वो khoyahuaaadmi वहाँ आया था, गांव के फूल और सुंदर लगने लगे थे और गांव की तितलियां ज़्यादा मोहक लगने लगी थी। अब देखिए यहाँ पर जब वो khoyahuaaadmi आ रहा है तो हर तरफ तब्दीली हो रही है। गांव के जुगनू ज़्यादा रोशन लगने लगने लगे थे। गांव के बच्चे भी अब ज़्यादा खुश रहने लगे थे, क्योंकि बच्चों को वो सम्मोहित कर देने वाले कमाल के गीत सुनाता था। गांव के कुत्ते अब उसे उसके सगे हो चुके हो गए थे। वे उसके आसपास ऐसे चलते जैसे उसे गार्ड ऑफ ऑनर दे रहे हों।
इसका दूसरा हिस्सा हम अगले वीडियो में देखेंगे। तब तक के लिए गुड बाय।